नमस्कार, मैं अशोक व्यास। कार्यक्रम wide angle with Ashok Vyas में आज मैं बहुत ही प्रसन्न हूँ क्योंकि आज आपके साथ मुलाकात करते हुए या करवाते हुए एक ऐसा शख्स मेरे साथ है जिसमें से जिन्हें हम में से कई लोग एक अलग रूप में जानते हैं। उनकी एक पहचान यहाँ पर इस रूप में रही है कि यहाँ के प्रमुख टेलीविज़न चैनल्स के साथ में उन्होंने अपनी सेवाएं जो कैमरामैन के रूप में दी, तो कई लोग उनको राजा साहब को उस तरह से जानते हैं, पर कई लोग ये नहीं जानते हैं कि इनके पीछे जो सृजनशीलता की साधना का एक सफल जो इतिहास रहा है उसमें इन्होंने बहुत महत्वपूर्ण टेलीविज़न सीरियल्स का प्रोडक्शन भी किया है, निर्देशन भी किया है। और राजा जी का पूरा नाम Bhupendra Raja Bhatti है। तो हमारे राजा जी का स्टूडियो में स्वागत है। नमस्ते
नमस्ते नमस्ते अशोक जी।
राजा जी। ये वाली जो मुलाकातें होती हैं उसमें एक विशेष आनंद इस बात का होता है कि हम आपके बचपन की तरफ झांकने का अवसर भी ले सकते हैं। हम में से कुछ लोगों को साहित्य में रुचि होती है, आपका गुजराती साहित्य में विशेष रुझान रहा है। प्रारंभ से ही आपने नाटक गुजराती के देखे, और तो हम सीधे पहले गुजरात की तरफ आपके साथ चलते हैं और आपकी आंखों से देखने की कोशिश करते हैं कि कौन से नाटक आपको अभी तक याद रह गए, कौन से नाट्य लेखक गुजराती के हैं जो आपके प्रिय रहे।
ओह, थिएटर मैंने नाइनटीन सेवेंटी फाइव से थिएटर शुरू किया था और मेरे पिताजी ने मुझे मेरा इंटरेस्ट दे के नाइनटीन सेवेंटी सेवन में गुजरात कॉलेज के ड्रामेटिक्स डिपार्टमेंट में मुझे दाखिला करवाया।
वाह,
वहाँ काफ़ी कुछ छोटे छोटे मोटे प्ले किए, उसमें मैं इन्वॉल्व था बैक स्टेज में और असिस्टेंट डायरेक्टर में। तो ऐसा एक मुझे याद है शहंशाह अकबर शाह, तो शहंशाह अकबर शाह का प्ले मेरा मित्र अजीत अजमेरी रोल कर रहा था, मेरे मित्र डॉक्टर प्रवीण हिरपरा एक्टिंग कर रहे थे। तो उसका एक छोटा डायलॉग भी मुझे याद है,
स्वागत है।
જીવવું મરવું મહાપ્રશ્ન એક મુજબે મને, દુર્ભાગ્યના સહેવા ઘા વજ્રશા અપમાનના શ્રેષ્ઠ આણું અંત એ તણો, સિંહ હતી એ સિકરણીની જાહો જલાલી, એ ચૌરંગીનો ચોક, એ ઇબાદત ખાનું, એ મક્કા મસ્જિદ, સો સો વર્ષે જીરવાય છે ને ઉચ્ચાર છે ફરી પાછો શહનશાહ અકબર શાહનો સમગ્ર કાળ।
क्या बात है।
ये शहंशाह अकबर शाह का डायलॉग था जो बिगिनिंग फेस मैंने हिंदी में बताया आपको, मगर
अब इसको थोड़ा हिंदी में भी बता दीजिए। नहीं, आप तो गुजराती में बोल रहे थे, आपको पता नहीं लग रहा है कि आप हिंदी में नहीं थे, गुजराती में थे नारायण।
गुजराती में थे, गुजराती थिएटर किया है मैंने।
<laughs> हाँ, नहीं नहीं, पर मैं कह रहा हूँ इसका सार हिंदी में बता दें।
शहंशाह अकबर शाह का जो अंतकाल था, अंतकाल में वो अपने पूरे जीवन चरित्र के कैरेक्टराइजेशन की बात करता है और उसकी जो महानता थी शहंशाह अकबर शाह का महल, चौरंगी चौक, उसका उल्लेख करता है और थोड़ा दुखी आत्मा था ये।
एक डायलॉग था बस ये।
हाँ, ये तो बात है, पर आपने बहुत अच्छे से इसको अभी तक याद रखा और उन्नीस सौ पचहत्तर के आसपास की बात है। अ, उस समय जो आपने कोर्स किया था ड्रामा सीखा विधिवत, तो थोड़ी देर वहाँ पे रहते हैं, वो एक अलग ही दिन होते हैं जो मस्ती होती है और सपने होते हैं, एक थोड़ी सी अनिश्चितता होती है। उन दिनों में जो लोग ड्रामा का कोर्स आपके साथ कर रहे थे, वो कोई कोई आपको पता होगा क्या उन्होंने अपना अभिनय आगे निखारा कुछ, क्या उनकी यात्रा रही, और भी कोई संस्मरण अगर उन दिनों का हो।
संस्मरण तो बहुत कुछ है, जैसे डॉक्टर प्रवीण हिरपरा खुद डिस्पेंसरी भी चलाते हैं और अच्छी बहुत ऐतिहासिक ड्रामा करते हैं। मुझे देख के बहुत सुकून होता है, जो मैं नहीं कर पाता वो लोग करते, because मैं ऑल the way मैंने बैक स्टेज पे ज़्यादा काम किया, क्योंकि फिजिकली मैं तो अच्छे रोल मिल नहीं सकते थे, तो टेक्निकल जो पूरी सिनेक डिज़ाइन, मेकअप या फिर लाइन ऑफ एक्शंस और लाइट्स, सब कुछ मैं सीखा था। उसकी उसके होते हुए मुझे टेलीविज़न फील्ड में टेक्निकल जॉब मिल गई थी इसरो में।
इसरो जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। तो वहाँ पर जो टेलीविज़न प्रोड्यूसर है वो क्या करता था?
आ, मैं इसरो की बात करूँ तो थिएटर करने के बाद मैं बहुत यंग था। इसरो में मुझे सिनेक डिज़ाइन की फ्लोर मैनेजर की जॉब मिली, तो मुझे बहुत सरप्राइज़ हुआ। मगर उस टाइम मुझे फ़ायदा ये हुआ कि फिल्म इंस्टीट्यूट के और काफ़ी कुछ इंडियन इंडस्ट्री के बहुत वेल नोन डायरेक्टर, प्रोड्यूसर्स, वो लोग कुछ रूरल टीवी के लिए सेवा करने गए करने के लिए आए थे। ये इसरो का बेस ये था कि विक्रम भाई साराभाई, जो स्वर्गस्थ विक्रम भाई साराभाई है, उनका एक विज़न था कि कुछ गांव का उत्थान करें, ग्रामोद्धार का कार्यक्रम करें।
जी।
उसके हिसाब से उन्होंने एक रूरल टीवी की शुरुआत स्पेस एप्लीकेशन सेंटर में की इन नाइनटीन सेवेंटी फाइव से।
वाह,
और उस टाइम रूरल टेलीविज़न प्रोग्राम के लिए बड़े बड़े अच्छे अच्छे लोग, फिल्म इंस्टीट्यूट के गोल्ड मेडलिस्ट मिस्टर रैना, जिनके साथ मैं तैयार हुआ, वो पूरा ग्लैमर छोड़ के रूरल टीवी में ज्वाइन किया। दुलाल साइकिया, फारूक बसराई, के विश्वनाथ, केतन मेहता, ये सब लोग इसरो में थे। तो उनके साथ पार्ट ऑफ the work करके काफ़ी कुछ मुझे सीखने को मिला, काफ़ी कुछ जानने का मिला। और ये ऐसा साइड प्रोजेक्ट वर्ल्ड फेमस हो गया था इसरो का। तो ये एक ऐतिहासिक घटना थी। और
निश्चित रूप से ऐतिहासिक घटना है और इस बात से भी पता चलता है कि किस तरह संचार माध्यमों का उपयोग जागरूकता और साथ ही जो जीवन स्तर है उसको ऊंचा उठाने की दृष्टि से किया जा सकता है, अभी भी किया जा रहा है। और वो जो समय था जब आप हम बात करें अभी सेवेंटी फाइव के आसपास की, एटी अर्ली, और अब जो समय है तो मीडिया का लैंडस्केप बिल्कुल बदल गया है। उस तरह से नाटकों के साथ जो जुड़ाव है वो भी पूरी तरह बदल गया।
बिल्कुल चेंज हो गया।
अब वैसे आप गुजरात में नहीं रहते हैं, पर आप अगर तुलना करें थोड़ा बहुत जो आपको ध्यान है, उस वक्त जो नाटकों के प्रति आम लोगों का प्रेम था वैसा का वैसा बना हुआ है या कम हो गया?
जो हमारे टाइम में थिएटर चलता था और थिएटर के लिए लोग जो इन्वॉल्वमेंट था, मुझे याद है कि हमारे जो प्राध्यापक जनक दवे थे, उनका कहना था कि ये काची मिंट का पिंड है, पिंड को मठार के मुझे एक्टर बनाना है। तो यानी कि इतने प्रोसेस से हम लोग निकलते थे, जैसे स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट के बाद वॉइस मॉड्यूलेशन, वॉइस मॉड्यूलेशन के बाद एक्सप्रेशन, फिर रिहर्सल, then performance. अभी इतनी कोई मेहनत करता ही नहीं। अभी के थिएटर में कैसा है कि भाई पहली बात के सब्जेक्ट लाइट हो गए, कॉमेडी हो गए, मगर उसमें इम्प्रोवाइजेशन, ट्रीटमेंट और लोग भोगे, यानी कि जिसको जो पसंद है उस प्रकार से फॉर्मेट करते हैं। मगर जो थिएटर हमने देखे थे, इवन प्रवीण जोशी के थिएटर, सप्तपदी, खेलंदो, ऐसे ड्रामा नहीं है।
Raja जी, आपकी बातें सुनते हुए और भी अनौपचारिक रूप से जब हम जब हम बात करते रहे तो मुझे इस बात का संतोष और आनंद होता है कि गुजरात में साहित्य की और रंगमंच की एक समृद्ध परंपरा है और कुछ ऐसे लेखक हैं जो बहुत ही बड़े कद के लेखक रहे हैं, जिनके साथ आप बहुत समीप का आपका संबंध रहा है। उनमें से किसी लेखक के बारे में बताएं और आम, कौन ऐसे लेखक हैं गुजराती के जो आपको विशेष प्रिय रहे हैं?
लेखक तो बहुत है, जैसे चीनू मोदी मेरे फेवरेट रहे, फिर लाभ शंकर ठाकर मेरे फेवरेट रहे, और मुझे काफ़ी कुछ रिस्पेक्ट मुझे मुझे हुआ वो डॉक्टर चंद्रकांत शेठ। तो डॉक्टर चंद्रकांत शेठ तो पोएट थे, मगर छोटे छोटे ड्रामा भी एकांकी लिखते थे। और मेरा अहोभाग्य ये रहा कि मैंने थिएटर करते करते जब मैं प्रोजेक्ट कर रहा था तो मुझे लगा कि कुछ साहित्य का ज्ञान हो, थोड़ा कुछ मुझे होना चाहिए। तो मैं गुजरात विद्यापीठ में ब्रेटिया कांत के एज ए स्टूडेंट पलोठी वाल के बैठ के मैंने डॉक्टर शेठ के पास एम ए किया, एम फिल किया। और मैं एम ए के दरमियान मैं टेलीविज़न रूरल प्रोग्राम में लिटरेरी एलिमेंट्स करके थीसिस भी किया। उसके बाद मैंने एम फिल किया, एम फिल में भी टेलीविज़न प्रोग्राम का समग्र लेवल के पूरी बात करके मैंने थीसिस बनाया था। तो मुझे मार्गदर्शन डॉक्टर शेठ का बहुत अच्छा मिला। और जब मुझे मौका मिला तो मैंने सेठ साहब को मैं जानता था अच्छी तरह, तो मेरी टेलीविज़न सीरियल का एक सॉन्ग पर उसके पास लिखवाया मैंने, जो काफ़ी कुछ पॉपुलर ही सीरियल मेरी नाइन्टी में, और अहमदाबाद दूरदर्शन की पहली ए ग्रेड सीरियल थी।
तो एक थिएटर में अनुभव प्राप्त करके वहाँ सीख के फ्लोर मैनेजर और अन्य प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स में इसरो में काम करने के बाद में जब आप इंडिपेंडेंट प्रोड्यूसर बने, वो कितना एक मज़ेदार बात रही होगी। वो क्षण याद करें कि जब आपने ये सपना देखा, वो साकार हो रहा था, उस अनुभव के साथ साथ फिर हम आपकी फिल्मों के साथ जुड़ाव की भी बात करेंगे।
टेलीविज़न सीरियल की शुरुआत करने के लिए मुझे काफ़ी लोगों ने सपोर्ट किया। जैसे कि मैं एज ए फ्रीलांसर शूट करता था कुछ इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के छोटे छोटे प्रोजेक्ट, जैसे मुझे यहाँ इतना पैसा मिला, यहाँ से छोटी छोटी आमदनी आमदनी से मैंने पायलट बनाया। और डॉक्टर देवे अरे हमारे गुजरात के वर्तमान पत्र के वरिष्ठ पत्रकार पद्मश्री देवेंद्र पटेल ने उसकी स्टोरी मुझे दी। उस स्टोरी को मैंने काफ़ी कुछ ऑब्जर्व किया और जिनके पास मैंने काफ़ी कुछ काम किया था, वी एन रैना साहब, विश्वम्बर नाथ रैना हमारे इसरो के चीफ प्रोड्यूसर थे, उन्होंने मुझे गाइड किया सिलेक्शन में, अच्छी स्टोरी सिलेक्ट करने में। तो ऐसा एक स्टोरी का स्वरूप मैंने लिया, डॉक्टर शेठ डॉक्टर शेठ का गाना, देवेंद्र पटेल की स्टोरी, और मैंने डायरेक्ट किया। मेरे डायरेक्शन में मुझे इतना मज़ा आया कि वो सीरियल ने काफ़ी कुछ मुझे माइलेज दिया, पॉपुलैरिटी दी और काफ़ी नए नए एक्टरों ने मुझे कॉपरेट किया। मुंबई के, अहमदाबाद के काफ़ी नामी एक्टर जैसे होमी वाडिया, रा, रागिणी, दीपक घीवाला, धर्मेश व्यास और हमारे अहमदाबाद इंडस्ट्री के पॉपुलर एक्टर रूपा दिवेटिया, हसमुख भावसार, सब ने मुझे बहुत कॉपरेट किया और मेरी सीरियल अच्छी रही। ये नाइनटीन नाइन्टी थ्री फिर सिलसिला चालू रहा। अंधना एकांत, पलटन, होने मरा ये, होने मरा ये में तो आ, स्मिता जयकर और अजित वच्छानी, मोहन गोखले, इन लोगों ने भी परफॉर्म किए थे।
हाँ, अच्छा, बड़े बड़े कलाकार थे। तो थोड़ा सा बात करते हैं जो धारावाहिक बनाने की विधा कहते हैं इसको, या उसमें एक टेक्निक है, और बिना ज़्यादा जाने अगर मैं ये कहूँ कि एक तरह का कृत्रिम रूप से हर एपिसोड के बाद में कुछ ऐसा द्वार खोला <laughs> जाता था कि आप अगला भी देखेंगे, या हिंदी में जो धारावाहिक मैंने गुजराती नहीं देखे उन दिनों में जब आते थे तो वो क्लोजअप शॉट्स का खेल ज़्यादा होता था। ये फिर एक ही बात है, उस पर अलग अलग जो किरदार हैं उनके रिएक्शन शॉट्स दिखा के काफ़ी डन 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 संगीत। तो आपका क्या पैटर्न रहता था? आप
मेरे मेरे सीरियल में ऐसी पैटर्न नहीं थी, मगर मेरी स्टोरी देवेंद्र भाई की स्टोरी में उसको ट्रीटमेंट देने में मुझे बहुत मज़ा आता है। जैसे एक स्टोरी मैंने सोशल स्टोरी शूट की, मगर उसका एंड इस प्रकार का था कि वो मेंटल एबिलिटी के हिसाब से अलग अलग प्रकार से लोग उसको ऑब्जर्व करें। तो समझो नहीं, जैसे इंग्लिश फिल्म देखते थे ओ हेनरी की स्टाइल, उस प्रकार की स्टाइल देवेंद्र पटेल मैंने पिकअप की थी और स्टोरी का अंत मैंने उस प्रकार दिया था।
हाँ हाँ हाँ।
और मैंने मैक्सिमम राष्ट्रीय और अपना इंडियन इंस्ट्रूमेंट का उपयोग किया था। कोई नैन नैन ऐसा कोई कृत्रिम और इंस्ट्रूमेंट ऐसा म्यूजिक मैंने नहीं यूज़ किया था, मगर ये समय उस था, उस प्रकार का था।
अच्छा, आपने विधिवत जो दूरदर्शन गुजरात में काम किया वो अनुभव कैसा था? क्योंकि मैंने भी आकाशवाणी जोधपुर में कई बरस काम किया है और वो प्रसार भारती बाद में आया था और ऐसा लगता था कि जो ये संचार माध्यम थे, अब कैसा है मुझे ठीक से पता नहीं, पर वो दिल्ली से फर्रे आते थे कि ये ये करना है, इतनी तरह के कार्यक्रम होने चाहिए, इस विषय पर ऐसे होने चाहिए, और फिर स्टेटमेंट्स भेजने होते थे। तो वो एक अलग तरह का वातावरण वहाँ पर रहता था जिसमें क्रिएटिवली ग्रो होने का बहुत अधिक स्कोप कई बार लगता था कि नहीं था। आपका अपना अनुभव क्या रहा दूरदर्शन का?
मैंने दूरदर्शन इसरो के बाद ज्वाइन किया, मगर इसरो के जो इंटेलेक्चुअल प्रोड्यूसर के साथ मैंने काम किया जो एक अलग लेवल था। उसके बाद दूरदर्शन में जाने के बाद मुझे बहुत अनकंफर्टेबल फील हुआ, क्योंकि जो सोच समझ और जो लगाव प्रोजेक्ट के प्रति होना चाहिए ऐसा मैं कर नहीं पाता था। तो मैंने तीन साल में दूरदर्शन की जॉब भी छोड़ दी। मैं एजुकेशन टेलीविज़न में चला गया। एजुकेशन टेलीविज़न में मुझे काफ़ी कुछ फ्री फ्रीली एटमॉस्फेयर मिला और मैं खुद अपने प्रोजेक्ट अच्छी तरह कर पाया। मैं उधर
अच्छा, आप ये बताइए, मैंने सुना है कि आपने जो अब वर्तमान में हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री के रूप में जाने जाते हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, वो पहले मुख्यमंत्री भी रहे, पर आप उनको बहुत पहले से उनके साथ भी आपने कुछ रिकॉर्डिंग या ऐसा किया था, वो अनुभव क्या था?
इसरो की जॉब के दरमियान एज ए फ्रीलांसर मुझे इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में प्रोड्यूसर की सिलेक्शन हुआ एज ए प्रोड्यूसर, और उस टाइम कुछ अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट शूट करने के लिए मुझे चूज़ किया जाता था। तो गुजरात के एक सी एम बाबू भाई जशभाई पटेल से लगा के नरेंद्र मोदी तक सब सी एम के साथ एज ए कैमरामैन मैंने काम किए। तो मुझे एक अच्छा अनुभव रहा, क्योंकि सबकी अलग अलग प्रणाली देखते देखता गया मैं, और जो नरेंद्र मोदी का मोटिवेशन और विकास वाली जो बात थी, तो मैंने पर्सनली कुछ गांव में जाके विकास वाली बात देखी, तो मुझे बहुत आनंद रहा कि भाई मुझे अहोभाग्य मिला कि मैं नरेंद्र मोदी के साथ भी काम कर पाया।
क्या बात है। तो हमारे साथ हैं हमारे मित्र और टेलीविज़न सीरियल में प्रोड्यूसर डायरेक्टर के रूप में सक्रिय रहे, कुछ फिल्मों के साथ भी आप जुड़े रहे, उनके साथ हम कुछ यादों के गलियारे में जब चल रहे हैं तो आपने जो गुजरात में टेलीविज़न सीरियल्स बनाए थे उसमें से एक तो पलटन नाम का था। पलटन क्या ये फौजी था कुछ?
नहीं, पलटन बच्चों की सीरियल थी, छोटों की पलटन, बच्चों की, पांच बच्चों की।
बच्चों की पलटन थी और ख़तरनाक वो। अच्छा।
पहली सीरियल अंतरनायकान थी, वो आपको बताई, पलटन थी।
हम्म
फिर कॉमेडी सीरियल थी हूँ ने मारा ये ए
हूँ हूँ ने मारा ए, हूँ ने मारा ए, मतलब पति पत्नी का होगा इसमें कुछ।
पति पत्नी के बीच वाली एक नोकझोंक वाली कॉमेडी बहुत अच्छी थी।
हम्म और एक था हंसता हंसता।
कपाए रास्ता, वो डायरेक्ट की थी मैंने।
अच्छा। हम्म
वो मतलब वो बहुत अच्छे अच्छे राइटर थे, जैसे अंतरनायिका देवेंद्र पटेल ने लिखा था,
हाँ।
पलटन लक्ष्मीकांत पंड्या, दिलीप भट्ट।
अच्छा ये हम्म, अच्छा देवेंद्र पटेल का नाम आने से मुझे याद आया, अच्छे लेखक हैं और ये जो था इसको अवार्ड भी मिला था आपके सीरियल को।
हाँ,
तो कभी एक लेखक होता है वो निर्देशक के साथ बैठता है और अपने लिखे को किस तरह से निर्देशक ने प्रस्तुत किया है उसके बारे में उसकी इच्छा हो या नहीं इच्छा वो आपको बताएगा कभी ना कभी कि आपने ये ठीक किया या नहीं किया। तो उनका वो जो आपका संवाद उनके साथ रहा होगा देवेंद्र जी के साथ, वो बताएं।
बहुत रहा। देवेंद्र पटेल जब स्क्रिप्ट लिख के आते थे तो काफ़ी हमारी बहस भी होती थी कि भाई ये कैरेक्टर को आप इस तरह प्रोजेक्ट कर रहे हो, तो मैं लिटरली मानता हूँ कि ये प्रोजेक्ट, एक कैरेक्टर को थोड़ा इम्पोर्टेंस और दीजिए और इसकी घटना का जो अंत आ रहा है तो अंत बराबर नहीं है, मुझ में तो इसमें मॉडिफिकेशन थोड़ा लाना पड़े आपको। तो ऐसी बहस चलती थी और वो भी समझते थे। हमारा ट्यूनिंग काफ़ी अच्छा हो गया था और मुझे इतना भी मालूम है कि मैं एपिसोड बना के एडिट करके कुछ कन्फ्यूजन होता तो मैं उनको बताता, आप देखो मुझे ये बात जची नहीं, आपको कैसी लगी, जहाँ मैं कुछ आ, अच्छा नहीं कर पाया तो मैं इवेल्यूशन के लिए उनको बुलाता था, तो उनका मुझे बेनिफिट अच्छा मिला।
जब ऐसे कौन से लेखक या निर्देशक या जो थिएटर और टेलीविज़न जगत से जुड़े रहे, जिनमें देवेंद्र पटेल जी और कुछ नाम नहीं, पर एक कोई ऐसा हो जिसको देख के आपको लगा कि हाँ यार इसका काम मुझे अच्छा लगता है, मुझे ऐसा करना चाहिए, ऐसा कोई?
मुझे राइटर से ज़्यादा मुझे डायरेक्टर बहुत स्पर्श पसंद आया। जैसे भरत दवे, वो एन एस डी के थे, उनका एक विज़न अलग था। दूसरा दीपक बावस्कर, दीपक बावस्कर दूरदर्शन के प्रोड्यूसर थे और उन्होंने जो प्रोजेक्ट के लिए जो उसका लगाव था, उसका काम था, मुझे बहुत अच्छा लगता था। तो वैसे बोला जाए कि ये बड़े बड़े एक सीनियर लोगों से भी थोड़ा कुछ मुझे सीखने को मिला, पर मुझे अच्छे लगे वो लोग।
अब आपकी फिल्मों में जो अनुभव रहा है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, और उसमें एक फिल्म में आपने परेश रावल के साथ भी काम किया था, तो परेश रावल का जो कैरियर ग्राफ है वो गुजराती से होता हुआ, हिंदी से होता हुआ, राजनीति से होता हुआ, और उन्होंने अपना एक विशेष स्थान जो फिल्म जगत में अपने अनुभव के अभिनय के द्वारा बनाया है, उसकी सराहना करते हुए वो जो भावना भावी एक पिक्चर आप भावना भवाई भावना भवाई, उसमें उनका क्या किरदार था, उनके साथ का अनुभव?
ओह या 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 भवनी भवाई, नहीं, भवनी भवाई में तो परेश रावल नहीं थे।
अच्छा,
भवनी भवाई हमारे केतन मेहता साहब ने डायरेक्ट की थी और उस टाइम
वो क्या लोक नाट्य शैली पर कुछ है क्या उसमें?
एक फोक फॉर्म था और फोक फॉर्म को उसने एक एक अलग लेवल से रिप्रेजेंट करने का प्रयास किया था और काफ़ी कुछ उसमें आ, उनको कोऑपरेट करने के लिए नसीर, स्मिता ओमपुरी, सुहासिनी मूले, सब लोग वो प्रोजेक्ट के साथ जुड़े हुए थे।
हाँ, फोक फॉर्म। हम्म हम्म हम्म।
उसमें थोड़ा कुछ मुझे एक, एक मेरा दोस्त बीमार हो गया था, उसके रिप्लेसमेंट में मैं गया था एक वीक प्रोडक्शन में, मगर वो फिल्म में मेरा इतना कंट्रीब्यूशन था उसका भी मुझे बहुत आनंद था। मगर एक फोक फॉर्म था और फोक फॉर्म को अच्छी तरह केतन मेहता ने प्रोजेक्ट किया था और वो फिल्म को काफ़ी अवार्ड भी मिले।
भवनी भवाई नाम सुनने से मुझे याद आ गया, वो लिखे हुए मैं गलत पड़ गया था, उसके लिए क्षमा चाहते हो। एक और फिल्म थी नसीब नी बलियारी।
नसीबनी बलियारी।
हाँ।
अभी भवनी भवाई में हम लोग काम करते थे, इसमें मेरा दोस्त था निमेश और गोपी।
हम्म।
गोपी एन एस टी में पढ़ती थी। गोपी की पढ़ाई ख़त्म हुई तो गोपी को हीरोइन लेके नया हीरो की खोज करने के लिए हम मुंबई गए। तो मुझे याद है कि भाईदास हॉल पे मैं परेश रावल को स्क्रिप्ट देने गया था और उसका शेड्यूल नक्की किया। परेश रावल, दीनाबेन पाठक, दीनू त्रिवेदी, अरविंद त्रिवेदी, ऐसे दिग्गज लोगों को लेके फिल्म बनाई। मगर मेरे मेरा जो दोस्त था, मेरा सीनियर था निमेश देसाई, उसका विज़न दूसरे प्रकार का था। उसकी सोच ऐसी थी कि हर फिल्म में ये लोग गरबा रखते हैं तो ये कुछ टिपिकल टिपिकल चीज़ नहीं है। तो उसने एक ओल्ड रंगभूमि का सॉन्ग रखा और वो सॉन्ग में क्या है, एक बूढ़ा और इसकी यंग पत्नी है और उसका प्रेमी यंग है, तो ये रोल किया था नसीर, स्मिता और ओमपुरी ने। तो एक काफ़ी कुछ नई फिल्म का वेरिएशन भी किया था। तो ये फिल्म बहुत अच्छी रही। और फिल्म से जुड़ी हुई दूसरी एक बात इंपॉर्टेंट मैं इसलिए बताता हूँ कि एक पोएट को राजकोट से हमने बुलाया था, उसके साथ काफ़ी बहस हुई, डिस्कशन हुई।
बिल्कुल।
फिर हम उसको स्टेशन छोड़ने गए तो हमारी बात हुई कि उसका नाम था रमेश पारेख, कि सर आप जा रहे हो तो एक मुखड़ा लेके लिख के तो दो। तो उसने बस की टिकट के पीछे लिख के दिया और वो गाना इतना पॉपुलर हुआ
हाँ हाँ।
सावरियो रे मारो सावरियो, हूँ तो खोबो मागू ने दई दे दरियो। ये गीत काफ़ी पॉपुलर हुआ और सुगम संगीत में अभी आज एक लीजेंड गाना हो रहा है, सब सिंगर लोग गाते हैं।
क्या बात है। तो हमारा साथ आज दे रहे हैं बातचीत में Bhupendra Raja Bhatti जी। आप टेलीविज़न सीरियल के निर्माता निर्देशक रहे हैं, फिल्मों के साथ, गुजराती फिल्मों के साथ आपका जुड़ाव रहा है, कैमरामैन के रूप में आपने बहुत सेवाएं दी हैं और आप अपने आप में एक जो सांस्कृतिक समृद्धि को लेकर चलने वाले पुरुष <laughs> पुरुष हैं। तो राजा जी, समापन के साथ मैं ये पूछना चाहूँगा, आप संक्षेप में बताएं कि जो कुछ क्रिएटिव फील्ड में आपका अनुभव india में रहा, उससे कई अधिक लंबा समय आपने america में इतने सारे इवेंट्स कवर करते हुए देखा है, तो यहाँ पर क्या आपको लगता है क्रिएटिव इंक्लिनेशन लोगों का, उसको लेकर कितना संतोष आपको लगता है? क्योंकि भारत से बाहर हम देखते हैं कि सभी प्रयत्न करते हैं यहाँ कि वो संस्कृति जागृत रहे।
आपका प्रश्न बहुत इम्पोर्टेंट, बहुत व्याज भी है और इसके बारे में काफ़ी बहुत चिंतित भी हूँ। हमको कुछ अच्छे काम करने के लिए मैं अकेला नहीं कर सकता कि आप अकेले नहीं कर सकते, हमें टीम चाहिए और टीम में सबको अच्छा काम करना है, मगर किसी को समय डिवोट करना नहीं है। दूसरी बात कि मैं इस चीज़ को अब मैच्योरली देखता हूँ कि मैं कोई अभिनय करने वाला कलाकार मिले, मैं एक्टिंग करूँगा तो I am not consider him as a actor, he should be एक प्रोसेस में, जैसे हम ड्रामा के थिएटर में प्रोसेस में निकले थे, प्रोसेस में उसको आना चाहिए और उसके बाद वो परफॉर्म करने के बाद हम डिसाइड कर सकते हैं ये एबल टू do it. मेरा कहने का मतलब ये है कि ये यहाँ करने की इच्छा बहुत है, आकांक्षा बहुत है, मगर टीम वर्क है, टीम वर्क में अभी तक कुछ तालमेल ऐसा बन नहीं पाया कि हम अच्छा काम कर पाए, ये थोड़ा असंतोष है।
तो राजा जी का, राजा जी की जो पीड़ा है और उनकी जो ईमानदारी है उसका सम्मान करते हुए मैं समझता हूँ ये जो बात आप कह रहे हैं उसका अर्थ यूँ निकल जाता है कि हम लोग टू मिनट्स नूडल वाले युग में जीते हैं <laughs> और धैर्य हमारे पास है नहीं। अगर रेड लाइट ग्रीन हो गई, गाड़ी नहीं गई, हॉर्न बजा देते हैं, और अगर इंटरनेट हमारा बिल्कुल जल्दी दूसरे पेज पर नहीं ले गया तो हमें गुस्सा आने लग जाता है। हम उस युग में आ गए हैं। इसलिए जिस तरह की बात आपके मन में है जो कि आपके पूर्व अनुभव के साथ जुड़ी हुई है, जिसमें आप एक तरह की साधना की अपेक्षा करते हैं, उसको लेके आप अपने आप को अंदर से तैयार करो, उसके बाद क्लेम करो कि हाँ मुझे ये करना है। वैसे ऐसा लगता है कहाँ गए वो लोग, <laughs> ऐसे लोग होंगे नहीं, लेकिन जो हैं वो जितना कर रहे हैं उसकी सराहना करते हुए मुझे लगता है हम आगे चले। पर वैसे लोग भी हैं, कम होंगे शायद। पर राजा जी, आपने जो इतनी महत्वपूर्ण यात्रा सृजनशीलता की की है, उसके लिए मैं आपको बधाई देने के साथ साथ मेरे आग्रह को आपने स्वीकार किया कि अपनी यादें हमारे दर्शकों के साथ बांटें, उसके लिए मैं आपका आभारी हूँ।
Thank you very much, मुझे आपका खा, खास खास आभार मानना चाहिए भाई।
तो
Thank you very much, thank you.
तो ऐसी मेरी आशा है कि कभी राजा जी के मन में एक जो सपना है फिल्म नई बनाने का, वो भी पूरा होगा ही होगा। तो उनके लिए मंगल कामनाएं। और ये जो यादों के गलियारे से निकलते हुए हम देखते हैं कि तब क्या था, अब क्या है, और कहीं एक संकेत मिलता है कि आगे क्या हो सकता है और उसमें हमारी क्या भूमिका हो सकती है। उसके लिए पुनः ऐसे मनीषी जो हैं, जो ईमानदारी से, निष्ठा से संस्कृति के साथ जुड़े रहे हैं, प्रेम करने के साथ साथ, उनका आभार व्यक्त करते हुए आपके लिए मंगल कामनाएं। अशोक व्यास को अनुमति दें। नमस्कार।